जी हाँ नमस्कार साथियों, एक और बड़ी खबर जयपुर से मिल रही है। जयपुर से एक और बड़ा मामला सामने आ रहा है। जानकारी मिल रही है कि दरअसल महिला ऑनलाइन कपड़ों का बिजनेस करती थी। ऐसे में अपने पति से अलग रहकर बिजनेस कर रही थी। तभी बताया जा रहा है कि साल 2020 में फेसबुक के जरिए उसकी दोस्ती राहुल जैन से हो जाती है। बातचीत के दौरान दोनों ने फोन नंबर एक्सचेंज किए और इस बीच अब राहुल ने शादी का झांसा देकर लिव इन में रहने लगा और जहाँ पर रेप की घटना को अंजाम दिया। जानकारी में सामने आ रहा है कि दरअसल मामला जयपुर के वैशाली नगर थाना इलाके का है, जहां पर एसएचओ हीरालाल सैनी ने बताया कि खातीपुरा वैशाली नगर एक महिला ने मामला दर्ज कराया है। उन्होंने बताया कि राहुल जैन ने फेसबुक के जरिए दोस्ती की और उनके बिजनेस में रहकर साथ देने की बात कही। लिव इन में रहने लगा। इस बीच बताया जा रहा है कि दो साल से लिव इन में रहकर इस दौरान कई बार इस घटना को अंजाम दे चुका है। एक सप्ताह पहले राहुल उसने अपने घर मेरठ ले गया और वहां पर दो दिन रखा। इसके बाद उसका छोटा भाई ने भी इस घटना को अंजाम देने की कोशिश की थी, लेकिन शोर शराबा किया तो वहां से फरार हो गया। इसके बाद मौका पाकर महिला जयपुर पहुंची और जहां पर मामला दर्ज कराया। बताया जा रहा है कि साथ रह रहा दो साल से राहुल, उसका असली नाम वसीम खान था, जो जबरदस्ती करने वाला उसका भाई नसीम खान था। फिलहाल पुलिस प्रशासन ने दोनों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। फिलहाल मामले में अनुसंधान किया जा रहा है। सो दोस्तों, आप सभी को इस प्रकार की खबर दिखाना विचलित करना नहीं और ना ही आपकी भावनाओं को ठेस पहुंचाना है, बल्कि समाज में घटित होने वाली सभी घटनाओं से सचेत रखना है। सो दोस्तों, प्रदेश भर की तमाम खबरों के लिए बने रहिए चैनल से। अगर आप चैनल से नए जुड़े हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।